हेलो हेलो एवरीवन, स्वागत है आज की क्लास के अंदर। आज हम नया चैप्टर लेना है इनकम फ्रॉम Capital Gain. तो ये हमारे पास में इनकम के फाइव हेड में से एक हेड है। तो सबसे पहले देखते हैं ये कौन से हेड में टैक्सेबल है। ये हमारा जाना जरूरी है कि किस सेक्शन में टैक्सेबल है। Income from Capital Gain under section 45 में टैक्सेबल है। अब देखिए इनकम फ्रॉम Capital Gain होने के लिए जरूरी है कि आपके पास में कैपिटल एसेट्स हो। कैपिटल एसेट्स की जो डेफिनेशन है वो दी गई है अंडर सेक्शन 214 के अंदर। अब मैं इसके बारे में डीपली नहीं बताऊंगा कैपिटल एसेट्स कौन सी होती है कौन सी नहीं होती है, क्योंकि ये हम एग्जाम्पल से जनरली हम अकाउंटिंग पढ़ते हुए आए तो हमें पता है कौन सी कैपिटल एसेट्स होती है या नहीं होती है। अब Capital इनकम माने या नहीं माने, इसके लिए सबसे पहले बात आती है कि हमारे पास Capital Gain कब माने। Capital Gain के क्या है, जब आपके पास में Capital Gain से इनकम होगी तभी तो आपके लिए वो टैक्सेबल होगी, आपको टैक्स चुकाना होगा उसके ऊपर। तो सबसे पहली बात यह है कि हमारे पास पांच कंडीशंस बताई गई है जहां पर हम यदि फुलफिल होती है पांचों की पांचों तो हम ये मानेंगे कि हमारे पास में Capital Gain हुआ है। अब इसमें कौन कौन सी, सबसे पहले बात करता हूँ कि आपके पास में कैपिटल एसेट्स हो। सबसे पहले बात है आपके पास में कैपिटल एसेट्स है। यदि कैपिटल एसेट्स नहीं है तो फिर बाद में सवाल ही नहीं बनता कि आपके पास में Capital Gain आ जाए आपके पास में। फिर उसको हम ट्रांसफ़र करें। देखिए नॉर्मली जो सेल बोले ट्रांसफ़र बोलो, थोड़ा सा थोड़ा सा इतना सा डिफरेंस है कि जो हम एसेट्स होती है उनको हम ट्रांसफ़र करते हैं और जो गुड्स वगैरह होता है उसे सेल परचेज करते हैं। जैसे जैसे एसेट्स उसे एक्वायर वर्ड भी यूज करते हैं इसके लिए। तो हम यहाँ बात करें कि हम यहाँ पर क्या करें, उसका ट्रांसफ़र किया आपने, उसको किसी को ट्रांसफ़र कर दी हो तो यहाँ सेल कर दी, बात एक ही है। इसके बाद में गत वर्ष प्रीवियस ईयर में ही ये सारा काम हुआ हो तभी तो एस्टिमेट ईयर के लिए हम टैक्सेबल होंगे। मान लो इससे पहले दस साल पहले हमने भेज दी तो अभी हमारे लिए टैक्सेबल नहीं है, उसको हम अभी चिंता नहीं करेंगे। हस्तांतरण ट्रांसफर करने पर लाभ प्रॉफिट हुआ हो, ऐसा नहीं हो कि लॉस हो रहा है तो फिर हमको टैक्स देने की जरूरत ही नहीं है। और ऐसा लाभ यहाँ से यहाँ तक इतने सेक्शन से बताए गए हैं आपको कि ये टैक्स फ्री होते हैं, कि इनके अंदर टैक्स फ्री नहीं होना चाहिए, मतलब ऐसा प्रॉफिट, मतलब ये क्या है, ये आपको फैसिलिटी दी गई है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से। यदि आप कैपिटल एसेट्स बेच कर तुरंत ही कोई नई कैपिटल एसेट्स खरीद लेते हो, अब ये देखना होता है कि किस किस को बेनिफिट मिलेगा मिलेगा नहीं मिलेगा। कोई बेनिफिट कंपनी को मिलता है, कोई बेनिफिट एच को मिलता है, कोई बेनिफिट इंडिविजुअल या एच दोनों को मिलता है। इस तरह से बहुत सारे बेनिफिट दिए हुए हैं। उसका टाइम लिमिट दी हुई है कि आपको दो साल में तीन साल में इसको ऐसा इन्वेस्टमेंट करना होगा, यदि नहीं कर पाते हो तो फिर भी आपको नहीं मिलेगा। तो इस तरह की चीज़ें आपको दी हुई है। ये हम अलग से डिडक्शन जो चैप्टर उसमें भी है हमारे पास में, या फिर इस चैप्टर लास्ट के अंदर इसकी स्टडी करेंगे। अब देखिए हम बात करते हैं तो ये पांच ट्रांजेक्शन ही आपकी कंप्लीट हुए, ये पांच बातें आपकी कंप्लीट हुई। यदि ये सब कुछ पाया जाता है तो आप क्या बोलेंगे कि हमारे पास में Capital Gain होगा। Capital Gain होगा तो टैक्सेबल भी होगा। अब टैक्सेबल होगा तो अब आगे हम बात करते हैं निम्न व्यवहार और Capital Gain के लिए टैक्सेबल होंगे। देखिए जनरली आपको बता दिया कि भाई कोई भी लॉन्ग टर्म एसेट्स वगैरह आप सेल करते हो जो गुड्स नहीं है आपका, ठीक है ना, सारी ऐसी संपत्तियां जैसे आप बिजनेस कर रहे हो तो बिजनेस की बात करो तो बिजनेस के अंदर जो आपका व्यापारिक जो स्टॉक होता है ना, जो स्टॉक इन ट्रेड होता है, जैसे मान लीजिए आप फर्नीचर का व्यापार करें तो फर्नीचर आपके लिए हो गया, जैसे आप शोरूम है आपके पास में तो कार है वहाँ के टैक्सी वगैरह जो भी आपके पास रखी हुई है वो आपके लिए स्टॉक इन ट्रेड हो गया। तो बाकी इसके अलावा बाकी सारी चीज़ें आप कपड़े के व्यापारी तो कपड़े के अलावा बाकी जो सारी एसेट्स रखी हुई है आपकी सारी सारी कैपिटल एसेट्स कहलाती है। अब इन कैपिटल एसेट्स की यदि हम बात करें तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको हम सेल वगैरह नहीं करते हैं, फिर भी उसके बाद में भी वहाँ पर है ना हमें हमारे पास में Capital Gain होता है। तो कौन कौन सी चीज़ें जिनको हमने Capital Gain में शामिल करेंगे नहीं करेंगे उसको आगे आ, हम आगे चर्चा करते हैं। जिससे के बाद कैपिटल एसेट्स के नष्ट होने इंश्योरेंस कंपनी से प्राप्त अमाउंट, तो वो भी आपके यहाँ पर Capital Gain में टैक्सेबल होगी। जैसे आपने कैपिटल एसेट्स को बेची तो नहीं है, लेकिन किसी कारण से आपके आग लग गई थी, वो नष्ट हो गई और आपको इंश्योरेंस क्लेम मिला। अब इंश्योरेंस क्लेम कितनी अच्छी अमाउंट का मिलता है इस पर डिपेंड करता है। हो सकता है उसके ऊपर लॉस हो रहा हो आपको, फिर भी जैसे आपकी वैल्यूएशन आ रही है उस दिन दस लाख की हमने खरीदे थे और आज उस दिन के लिए वैल्यूएशन थी उसकी बढ़िया मतलब आठ नौ लाख की और इंश्योरेंस कंपनी छः लाख ही मिल रहे हैं आपको, तो फिर बाद में इस कंडीशन में आपको लॉस हो जाएगा ना कि प्रॉफिट होगा। कंपनी के समापन वाइंड अप होने पर शेयर होल्डर्स को शेयर्स के बदले मिलने वाली राशि लेकिन लाभांश के अतिरिक्त। देखिए ये क्या बोलना चाह रहा है कि आप सबसे पहले आप देखिए एक कंपनी होती है, कंपनी के जो मालिक होते हैं, जो ओनर्स होते हैं, वो कौन होते हैं? शेयर होल्डर्स उसके मालिक होते हैं। अब ये शेयर होल्डर्स जो कंपनी के जो शेयर होल्डर्स वो इस कंपनी के मालिक हैं, ठीक है। अब इस कंपनी का समापन हो रहा है। अब कंपनी का समापन का मतलब ये होता है कि आपकी जो उसकी सारी संपत्ति एसेट्स है वो बाहर भेज दोगे, उसका जो पैसा है वो शेयर होल्डर से लेकर चल जाएंगे वहाँ से। कंपनी का समापन हो रहा है। कंपनी का समापन वाला कोई इस तरह का टॉपिक तो है नहीं कि जैसे हम डेली गुड्स बेच रहे हों, डेली हम कपड़े बेच रहे हों, ऐसा कोई काम नहीं है। जिस तरह से आप ज़िंदगी में एक बार प्लॉट खरीदते हो बेचते हो या बहुत कम बार आप ट्रांजेक्शन करते हो, वैसा ट्रांजेक्शन हो गया। तो जो कंपनी का जब वाइंड अप हो रहा है, उसका लिक्विडेशन हो रहा है, तो फिर उसके बाद में कंपनी का समापन हो रहा है, तो उस केस के अंदर आपको शेयर होल्डर्स को जो पैसा मिलेगा वो सारा पैसा, लेकिन उसमें एक चीज़ आप घटा देंगे वो कि उनका जो प्रोपोर्शनल हिस्सा, जो अनुपातिक हिस्सा जो उनको मिल रहा है, लाभांश का जो हिस्सा उसके अंदर मिला है वो घटा देंगे। लाभांश रेवेन्यू नेचर के होते हैं तो वो जनरली अलग हेड का इनकम फ्रॉम अदर सोर्स का टैक्सेबल होंगे, यहाँ पर टैक्सेबल नहीं होंगे, ठीक है। तो शेयर होल्डर्स को जो मिलने वाला जो अमाउंट है वहाँ पर वो टैक्सेबल होगी, लेकिन उसके अंदर से जो रिजर्व जो सरप्लस जो उनके लिए जो रखा हुआ था वो वहाँ पर नहीं होगा। अब कंपनी द्वारा स्वयं के अंश तो शेयर होल्डर्स द्वारा प्राप्त राशि। अब इसमें क्या होता है, इसमें मैं एग्जाम्पल द्वारा समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए आपके पास में वन थाउजेंड किसी कंपनी के पास में शेयर रखे हुए थे, ठीक है, एक हज़ार टोटल कंपनी के पास में शेयर है। अब इसमें से क्या हुआ, दो सौ शेयर्स तो मार्केट के अंदर हैं और आठ सौ शेयर्स जो कंपनी के जो डायरेक्टर है ना, तीन बड़े डायरेक्टर, उनके पास में मिला कर है आठ सौ शेयर्स। अब इन्होंने दो सौ से पैसा ले रखा है और कंपनी चला रहे हैं, कंपनी के अंदर इनकी ही चलती है, जाहिर सी बात इनके पास आठ सौ शेयर है तो यही ज़्यादा डिसीजन में लेंगे। तो अब ये क्या करते हैं, कभी-कभी इन शेयर्स को मार्केट में से, जैसे ये दो सौ शेयर हमें नहीं पता किन लोगों के पास में, एक्स वाई जेड बहुत सारे लोगों के पास में, किसी पास दो शेयर, किसी पास दस शेयर, किसी पास बीस शेयर है, हमें नहीं पता, छोटे छोटे व्यक्ति के पास बहुत सारों के पास में ही है, ठीक है ना। तो ये से डिवाइडेशन हो रखे हैं। तो ये ये क्या चाहते हैं कि दो सौ शेयर्स में लगभग बहुत सारी हम अधिकतर शेयर हम खरीद लें। तो ये तीन व्यक्ति ऐसा चाहता है कि हमें पूरी पूर्ण बहुमत इन्हीं का मिल जाए और बिल्कुल इंटरफेरेंस बिल्कुल ख़त्म हो जाए। तो इन्होंने क्या करा, इनको खरीदना स्टार्ट करते हैं। तो इनको मार्केट से, ओपन मार्केट से खरीदना स्टार्ट करते हैं, तो इन व्यक्ति को जो पैसा मिलता है तो इन व्यक्तियों को जो पैसा मिलेगा वो भी आपके लिए कैपिटल एसेट्स के रूप में टैक्सेबल माना जाएगा। वो ये माना जाएगा कि आपने एक तरह से कंपनी का कुछ पार्ट है, इन लोगों ने सेल कर दिया और वो इनकी इनकम मानी जाएगी, लॉन्ग टर्म इनकम मानी जाएगी, तो वो भी इसके अंदर टैक्सेबल है। अब बात आती है जेवर ऑर्नामेंट्स कैपिटल एसेट्स इनमें शामिल है। तो देखिए मैं बताऊं आपको सबसे पहले कि अधिकतर जो घर की जो संपत्तियां होती है ना, उन सबको है ना आपको बहुत सारी जो छोटी छोटी संपत्तियां उनको है ना आपको कैपिटल एसेट्स से टैक्स फ्री रखने के लिए यहाँ पर इनकम टैक्स आपको छूट दी है, थोड़ी सी आपको यहाँ रिबेट दी है। कैसे, जैसे मान लीजिए आपके पास एक फर्नीचर रखा हुआ है, आपके पास में कार रखी हुई है, आपके पास में गाड़ी रखी हुई है, तो इस तरह के आपका फर्नीचर सोफा रखा हुआ है, अलमारी रखी हुई है, अच्छे अच्छे क्वालिटी के बर्तन रखे हुए हैं, तो वो सारे आपके लिए कैपिटल एसेट्स नहीं माने गए हैं इनकम टैक्स लिए, उनको रियायत दी है यहाँ पर आपको। लेकिन फिर भी इन चीज़ों को आपको कैपिटल एसेट्स के अंदर काउंट कर लिया है। जो घर के ऑर्नामेंट्स रखे हुए हैं, जो ज्वेलरी रखी हुई है, उसको आपको कैपिटल एसेट्स के रूप में काउंट कर लिया है, उसके ऊपर आपको टैक्स देना ही पड़ेगा। तो जैसे कौन कौन से ऑर्नामेंट्स में लिखा था, सोने चांदी प्लेटिनम या अन्य कोई मूल्यवान पत्थर बना हुआ है जैसे हीरा नीलम आदि, तो इन सब चीज़ों से जो चीज़ें बनी हुई है हीरा नीलम आदि, उनकी बात की गई है और या उनसे बने हुए आभूषण शामिल है। वस्त्र पर लगे होने पर भी कैपिटल एसेट्स ही माने जाएंगे। जैसे मान लीजिए ये सब चीज़ें हैं नॉर्मली, ये मतलब ज्वेलरी जो कड़े हैं हाथ पे वहाँ पर ही होते हैं, सोने के अलग से कोई चीज़ बनी हुई रहती है। लेकिन मान लीजिए बहुत ज़्यादा अमीरी आ रखी है और उन्होंने कपड़ों के कपड़ों जब हैं तो उनके ऊपर ही सोना लगवा रखा है, सोने के तार लगवा रखे हैं, या फिर किसी फर्नीचर बना रखा है, या फिर कोई कप है जिसमें चाय वाय पीते हैं उसके ऊपर सोना लगा रखा है, तो इस केस के अंदर ही वो सबके सब फिर भी कैपिटल एसेट्स ही माने जाएंगे। मूल्यवान या अर्ध मूल्यवान पत्थर है, चाहे फर्नीचर किसी चीज़ में जुड़े हुए हैं या वस्त्रों पर लगे हुए, तो भी ये आपके लिए कैपिटल एसेट्स ही माने जाएंगे। अब इसके एक और है कि प्राचीन वस्तु का संग्रह है, आर्कोलॉजिकल कलेक्शन से यदि आपके पास में जैसे ड्राइंग्स पेंटिंग स्पेक्युलर्स है आपके पास से अन्य कलाकार शामिल है जो बहुत पुराने टाइम चलते हुए आ रहे हैं, उनकी कला मतलब अब ड्राइंग पेंटिंग से वो बहुत महंगी महंगी बिकती है, करोड़ों तक में बिक जाती है इस तरह की चीज़ें, तो ये भी आपकी कैपिटल एसेट्स ही मानी जाएगी। अब आती है बात की कृषि भूमि। कृषि भूमि पहले बात आपको दो कैडर बताए गए हैं आपको। पहले बात ग्रामीण क्षेत्र हैं उनको पूरी तरह से एग्जाम्प्ट रखा गया है, कैपिटल एसेट से उनके टैक्स फ्री रखी गई है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने यहाँ पर छूट दी है कि आपके जो ग्रामीण क्षेत्र में कोई कृषि भूमि है तो ठीक है, उसे हम एग्रीकल्चर लैंड ही मानेंगे उसे और उसे टैक्स फ्री रखेंगे उसके ट्रांजेक्शन पर। लेकिन अब बात आती है कि यदि शहरी क्षेत्र में कृषि भूमि हो तो अब शहरी क्षेत्र की कृषि भूमि कैपिटल एसेट्स मानी जाएगी और टैक्सेबल है, लेकिन फिर भी उसके अंदर भी प्रोविजन बताए गए हैं क्योंकि शहर की भी एक लिमिट डेफिनेशन हो सकती है इनकम टैक्स के अकॉर्डिंग, तो वो आगे आपको बताई गई है। पहली बात आप समझ लीजिए कि ग्रामीण क्षेत्र हैं जो रूरल एरिया के अंदर एग्रीकल्चर लैंड है वो कैपिटल एसेट्स नहीं मानी गई, इस कारण वो टैक्स फ्री है। लेकिन जो शहरी क्षेत्र जो अर्बन एरिया है वहाँ पर एग्रीकल्चर लैंड है वो कैपिटल एसेट्स मानेंगे, टैक्सेबल है, लेकिन फिर भी वहाँ पर भी आपको एग्जाम्प्ट हो सकती है। कैसे आप इसे समझिए, जैसे कि मान लीजिए मेरी एक प्रॉपर्टी है वो जयपुर से चालीस किलोमीटर दूर है। अब भले ही मेरी जयपुर से जो सिटी उससे चालीस किलोमीटर दूर है, लेकिन मेरे वहाँ पर डेवलपमेंट रेट बहुत अच्छी है, मतलब आसपास की जो एरिया है वहाँ पर है ना जल्दी से बड़े बड़े मतलब फ्लैट्स वगैरह बिक रहे हैं, वहाँ प्लॉटिंग हो रही है, तो उस जगह, और अभी तक भी मैं तो उस लैंड पर खेती ही करता हूँ, है ना, मैं तो एग्रीकल्चर ही कर रहा हूँ वहाँ पर, लेकिन उस की वैल्यूएशन अच्छी है। और इसके अपेक्षा एक दूसरा जो मेरा दोस्त है उनके पास में बीकानेर के अंदर या फिर जैसलमेर के अंदर शहर से 20-25 किलोमीटर दूर ही वहाँ पर लैंड रखी हुई है। एक एग्जांपल है ना, वो नोशनल एग्जांपल है ये। तो वहाँ पर जो लैंड रखी हुई है उसके ऊपर भी वो एग्रीकल्चर कर पा रहे हैं। अब वहाँ पर कोई डेवलपमेंट नहीं है, तो अब एग्रीकल्चर वो जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है, यदि वो जैसलमेर वाली जो चीज़ बेची जाती है तो आपको पता लग रहा है कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा कोई प्रॉफिट नहीं होने वाला, वहाँ पर केवल एग्रीकल्चर में काम आने वाली है। जबकि मेरा वाला है वहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होने वाली, क्योंकि वो जयपुर से चालीस किलोमीटर दूर है भले ही, लेकिन वहाँ पर अच्छा डेवलपमेंट है। तो उस केस के अंदर क्या है, जो जयपुर वाली चीज़ जो चीज़ है वो तो आपके लिए कैपिटल एसेट टैक्सेबल होगी और जो जैसलमेर वाली है वो नहीं होगी। अब ऐसा नहीं है कि जैसलमेर और जयपुर नाम से कोई रूल बना हुआ है, आपके लिए रूल रेगुलेशन अब दिया हुआ है। देखिए कैसे कि आपको अर्बन एरिया की बात करिए, शहरी कृषि भूमि एग्रीकल्चर लैंड की बात की गई है, तो सबसे बड़ी चीज़ उनके दो चीज़ें आपके टर्म कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। दो चीज़ों को आपको ध्यान देना है कि वो कौन कौन सी। एक तो बात आती है कि पॉपुलेशन, ठीक है ना, पॉपुलेशन के कैडर बांटे गए हैं कि पॉपुलेशन ये, और फिर उस पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग बताया गया है कि इतने किलोमीटर का एरिया के अंदर यदि कोई ज़मीन है तो वो टैक्सेबल मानी जाएगी और इससे दूर है तो टैक्स फ्री मानी जाएगी। जैसे मान लीजिए एक छोटा सा कस्बा बना हुआ है, जैसे मैं बात करूँ कि भरतपुर के अंदर रूपास तहसील है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल हमें नहीं पता वहाँ पॉपुलेशन कितनी है। अब उसकी जो पॉपुलेशन है वो दस हज़ार से भी कम है, ठीक है ना, होने में तो वो क्या हो गया, शहरी क्षेत्र के अंदर आ रहा है, ग्रामीण एरिया में नहीं है, क्या है, शहरी क्षेत्र के अंदर है और उसकी पॉपुलेशन है वो दस हज़ार से भी कम है, तो वो टैक्स फ्री मानी जाएगी, क्योंकि यहाँ पर जो पॉपुलेशन है वो कम से कम दस हज़ार ज़्यादा तो होनी चाहिए। शहरी क्षेत्र के अंदर कम से कम कितनी होनी चाहिए, दस हज़ार ज़्यादा होनी चाहिए। अब मान लीजिए आप ऐसे एरिया में है वो जो ज़मीन है उस एरिया की, उस कंटोनमेंट जो बोर्ड, जिस नगर पालिका कंटोनमेंट बोर्ड के अंदर था ना, वहाँ की जो पॉपुलेशन है वो दस हज़ार से ज़्यादा है, बराबर नहीं है, देखो यहाँ इक्वल का साइन नहीं है, ठीक है, दस हज़ार तक है तो एग्जम्प्ट है, दस हज़ार एक भी है यदि वहाँ की लास्ट, अब ये बोलेगा पॉपुलेशन कहाँ से, ऐसा नहीं कि हम काउंट करना बैठे जाएंगे वहाँ पर, जो लास्ट पॉपुलेशन जब भी हुई थी ना वहाँ पर वो काउंट करते हैं, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि हम तुरंत अभी दो साल पहले या कोई छोटे मोटे कोई सर्वे ने आपको पास में ना, छोटे मोटे सर्वे ने आपको काउंटिंग कर ली है वहाँ की पॉपुलेशन, तो वो काउंट नहीं करेंगे। जो बाहर का स्टेट डिपार्टमेंट जो करवाता है एक बार दो हज़ार, जैसे हर दस दस साल में करवाता है, जैसे दो हज़ार ग्यारह में हुई थी, दो हज़ार इक्कीस में होने जा रही है, तो इन सब चीज़ों को देखा जाता है यहाँ पर। अब देखिए बताइए दस हज़ार है आपकी पॉपुलेशन है और एक लाख के बराबर या एक लाख तक है, अप टू एक लाख तक है, देखिए इक्वल सॉरी लेस देन और इक्वल का साइन लगा हुआ है आपके पास में, जो पॉपुलेशन है वो दस हज़ार से ज़्यादा और एक लाख तक है, तो आपको दो किलोमीटर के एरिया के अंदर यदि कोई ज़मीन है, दो से दूर है, तो मतलब ये मान लिया कि भाई छोटा शहर है, छोटे शहर के अंदर दो किलोमीटर के एरिया है, वो तो हम ये मान लेंगे कॉमर्शियल टाइप का मान लेंगे उसे तो। और इसके बाद में यदि कोई दूर है आपकी ज़मीन तो फिर आप मान लीजिए वो एग्रीकल्चर को मतलब ग्रामीण एरिया के इक्वली मानेंगे उसे और उसे टैक्स फ्री रख देंगे हम यहाँ पर, क्योंकि हर जगह गाँव हो ये ज़रूरी नहीं है, हर जगह शहर ये कोई ज़रूरी नहीं है। तो हम ये बात हमने कहाँ से डिसाइड किया हमने कि भाई आपकी पॉपुलेशन दस हज़ार से ज़्यादा है लेकिन एक लाख से कम है, तो दो किलोमीटर का एरिया है वो आपका क्या माना जाएगा कि अच्छा माना जाएगा, उस एरिया को अच्छा एरिया माना जाएगा और वहाँ पर कॉमर्शियल एक तरह से मान सकते हैं आप उसे, और वो टैक्सेबल होगा। लेकिन पॉपुलेशन आपकी एक लाख से ज़्यादा हो गई, एक लाख तक तो वहाँ गया और दस लाख तक है अप टू, ठीक है, तो ये एरिया बढ़ गया। ज़ाहिर सी बात है इतना बड़ा शहर है तो उसके आसपास की जो ज़मीन है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, वहाँ ज़्यादा लोग बाहर ट्रांसफर, ज़्यादा वहाँ पर प्लॉटिंग हो रही होगी, तो वो एरिया कितना होगा, छः किलोमीटर तक का एरिया है, वो आपके लिए क्या माना जाएगा, टैक्सेबल माना जाएगा। और पॉपुलेशन दस लाख से ज़्यादा है, पॉपुलेशन दस लाख से ज़्यादा है तो उसका जो नगर पालिका जो एरिया बोर्ड है ना, उसका आठ किलोमीटर तक का एरिया है ना, वो उसी के अंदर माना जाएगा, वो आपके लिए क्या माना जाएगा, टैक्सेबल ही माना जाएगा। अब देखिए इसमें कैसे समझते हो आप इसको, कैसे, मैं छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूँ यहाँ पर। जैसे कि मान लीजिए ये, आ, ये कोई एरिया है, इस तरीके से कोई एरिया बना हुआ है, ठीक है ना, और यहाँ की पॉपुलेशन है तीन लाख, ठीक है। अब इस एरिया की पॉपुलेशन है तीन लाख। अब आपकी जो लैंड है वो क्या है, एक लैंड तो यहाँ पर है, एक एरिया तो यहाँ पर है, यहाँ पर ए, एक बी यहाँ पर है, ठीक है। और अब ये तीन लाख की पॉपुलेशन है, तीन लाख की पॉपुलेशन होने पर मन छः किलोमीटर का एरिया, तो ये इस तरह से जो आपका डिवाइडेशन है, ठीक इससे हर तरफ छः किलोमीटर आगे बढ़ेंगे आप, ठीक है, इससे हर तरफ आप छः किलोमीटर आगे बढ़ेंगे तो आपके पास वापस एक ऐसा ही एरिया बन जाएगा इसके अंदर बिल्कुल इस तरह से। तो अब ये छः किलोमीटर एरिया के अंदर ए पॉइंट आपका आ रहा है तो ये तो आपके लिए टैक्सेबल हो गया, और बी पॉइंट इस छः किलोमीटर से बाहर जा रहा है तो वो आपके लिए टैक्स फ्री हो गया है। तो इस तरह से बात की गई है कि यदि शहरी क्षेत्र के आसपास के यदि एरिया के अंदर आपके पास ज़मीन है तो वहाँ का जो नगर वाले कंटेनमेंट जो बोर्ड बना हुआ है उसका कितना एरिया आता है उस एरिया से दूरी नापी गई है आपके पास है। इसका मतलब ये नहीं है कभी भी भाई एक पॉइंट बना हुआ है उस पॉइंट से नापेंगे, क्योंकि ऐसे तो हम जयपुर मानेंगे तो जयपुर आठ नहीं अस्सी किलोमीटर बसा हुआ है, तो फिर तो वहाँ की कोई उसका जो जे का जो ऑफिस है, जैसे वहाँ जयपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी उसका ऑफिस से अपन आठ किलोमीटर नापेंगे तो फिर तो कोई ज़मीन बचेगी नहीं, फिर टैक्स फ्री हो जाएगी सारी सारी। तो नहीं, जैसे ये मान लीजिए जयपुर ने डिसाइड कर रखा है कि ये जेडी के डेवलपमेंट के अंदर आती है सारी सारी ज़मीन, ठीक है, ये जेडी एरिया लागू होता है यहाँ पर, तो ये पूरा एरिया एरिया जयपुर का है, जेडी का एरिया, तो इससे हम डिस्टेंस काउंट करेंगे अपने और जो भी है, जो भी हमारा रूल रेगुलेशन एप्लीकेबल है, दो किलोमीटर, छः किलोमीटर या फिर आठ किलोमीटर। अब बात करते हैं कि बिजनेस की गुडविल कैपिटल एसेट्स है, लेकिन प्रोफेशनल गुडविल कैपिटल एसेट्स नहीं है। तो आप मानकर चलिए पहली बात है कि जो आपकी जो गुडविल है किसकी बिजनेस की है, तो बिजनेस की गुडविल का कैपिटल एसेट प्रोफेशनल इसलिए नहीं मानी जाती क्योंकि प्रोफेशनल किसी व्यक्ति से जुड़ी हुई रहती है, ठीक है। एक सी ए चार्टर्ड अकाउंट बहुत अच्छा होगा तो जब तक वो जॉब करा तब तक उसका धंधा चलेगा, डॉक्टर है तो बहुत अच्छा है तो तभी तक उसका धंधा चलेगा तब तक है वो, ठीक है। लेकिन बिजनेस है, जैसे मान लो एक हॉस्पिटल है, हॉस्पिटल और डॉक्टर दोनों बहुत अलग है। हॉस्पिटल की बात की तो हॉस्पिटल के नाम से जुड़े हुए है, जैसे सोनी हॉस्पिटल है, फोर्टिस हॉस्पिटल है जयपुर के अंदर, तो ये हॉस्पिटल अपने आप के अंदर नाम रखते हैं कि क्या इनको माना जाए क्या नहीं माना जाए, तो कितना अच्छा माना जाता है, तो ये चीज़ बिल्कुल अलग होती है हमारे पास में। अब इसके बाद बात करते हैं हम कृषि भूमि के अतिरिक्त अन्य कोई भी भूमि है वो सबकी सब हमारे पास में टैक्सेबल होगी, ठीक है ना। एग्रीकल्चर के बारे में हमने डिस्कस कर ही लिया हम यहाँ पर। अब बात करते हैं अपन निम्न को कैपिटल एसेट्स नहीं माना जाएगा। कुछ कुछ चीज़ें ऐसी लगती है जो होगी कैपिटल एसेट्स लेकिन फिर भी नहीं मानी जाएगी। यहाँ पर हम बात करते हैं, हमारे चर्चा करते हैं कौन कौन सी चीज़ है या नहीं है।
पहला है इसमें व्यापारी स्टॉक में रखी हुई कोई भी एसेट्स, तो स्टॉक इन ट्रेड है, ठीक है। जैसे मान लीजिए आप कपड़े के व्यापारी हो तो फर्नीचर आपके लिए एसेट्स हो गया, लेकिन आप फर्नीचर के ही व्यापारी हो, फर्नीचर लेने देने का बनाने का काम ही करते हो तो फर्नीचर आपके लिए क्या हो गया, आपके पास में स्टॉक इन ट्रेड हो गया वो आपके लिए, फिर वो कैपिटल एसेट्स आपके लिए नहीं मानी जाएगी। ऐसी बताइए निजी व्यापार की चल संपत्तियाँ, तो निजी व्यापार की जो भी सारी करंट एसेट्स है वो आपके लिए नहीं मानी जाएगी। लेकिन अब इसके अंदर इन सब चीज़ों को छोड़ देंगे क्योंकि हमने पहले डिस्कस कर लिया था कि जेवर है, मकान है, भूमि को छोड़कर सभी फर्नीचर वगैरह ये तो निजी उपयोग के अंदर जो करंट एसेट्स जो आप काम में लेते हो, जैसे निजी पर्सनल यूज़ के अंदर हम काम में लेते हैं, जैसे बर्तन हो गए हमारे, सोफा हो गया, फर्नीचर हो गया, ये सब हम काम में लेते हैं। तो देखो इसमें स्कूटर, फर्नीचर, अलमारी, रसोई वगैरह आदि इसमें शामिल है। को छोड़कर, छोड़कर मतलब इन सबको छोड़कर, इनको हमने पहले डिस्कस कर ही लिया कि आपके पास में ऑर्नामेंट्स रखे हुए हैं, मकान रखी हुई, भूमि रखी हुई है या आर्कोलॉजिकल कलेक्शंस रखे हुए हैं, तो ये सब की सब चीज़ें तो हमारे पास कैपिटल एसेट्स मानी जाएगी, चाहे भले ही आपकी घर की है, चाहे भले ही आपकी निजी है। जैसे आपका मकान है निजी है, भूमि है प्लस निजी, बिजनेस से कोई संबंध नहीं है यहाँ पर। Capital Gain के लिए Capital Gain में बिजनेस तो शामिल है ही सही, बिजनेस के अलावा घर की चीज़ें भी शामिल की जा रही है यहाँ पर, ठीक है ना। ये चीज़ जरूर ध्यान रखना। Capital Gain का मतलब ये नहीं है जो बिजनेस होगी, जैसे आपकी यहाँ पर बात की जाती है कि व्यापार के अंदर तो बहुत सारी चीज़ें रखी हुई रहती है ही सही, वो तो आपके लिए मानी जाएगी। व्यापार के अतिरिक्त जो आपकी पर्सनल चीज़ें उनके बारे में बात की जा रही है यहाँ पर। अब देखिए हम बात करते हैं आगे, ग्रामीण ग्रामीण क्षेत्र में कृषि भूमि, तो आपके पास में ग्रामीण क्षेत्र में कृषि भूमि आपके लिए बताई दी, आपके लिए टैक्स फ्री रखी गई है। अब स्वर्ण बॉन्ड और विशेष धारक बॉन्ड ये क्या है, देखो आ, मैं बताऊं इसके बारे में, ये थोड़ा थोड़ा सा आपको हल्का बरल ध्यान रखना, कभी कभी इनमें क्वेश्चन पूछ जाता है कि हमने कौन सा टैक्स टैक्सेबल है या टैक्स फ्री है, तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। आपको जैसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं तो वहाँ पर तो हम पहचान लेते हैं और न्यूमेरिक बाकी ऐसे बड़े क्वेश्चन कभी पूछा जाता नहीं है। स्वर्ण बॉन्ड और विशेष धारक बॉन्ड क्या होते हैं, ये क्या है, गवर्नमेंट्स अपने टाइम टाइम में प्लान लेकर, जब गवर्नमेंट के पास पैसे कमी हो जाती है तो इस तरह के प्लान्स लेकर आती है कि और ये ऑफर करती है कि आप सैलरी के कुछ पार्ट को छोड़ दीजिए और इस तरह का बॉन्ड ले लीजिए जिनके ऊपर आपको टैक्स फ्री रिबेट मिल जाएगी। तो इस तरह के बॉन्ड्स वगैरह जो लॉन्ग टर्म के लिए रखे होते हैं तो उनके ऊपर बेचने पर हमारे पास में Capital Gain हो सकता है, टैक्स फ्री रखा गया है। जैसे यहाँ पर नाम गया है साढ़े छः परसेंट स्वर्ण बॉन्ड जो उन्नीस सौ तिरानवे लेकर लेकर आए थे, सात परसेंट स्वर्ण बॉन्ड है उन्नीस सौ अस्सी में लेकर आए थे, राष्ट्रीय सुरक्षा बॉन्ड है जो उन्नीस सौ अस्सी में लेकर आए थे, विशेष धारक बॉन्ड है उन्नीस सौ इक्यानवे, स्वर्ण जमा बॉन्ड है उन्नीस सौ निन्यानवे, स्वर्ण मुद्रीकरण योजना दो हज़ार पंद्रह। तो इस तरह के आपके लिए ये स्कीम्स लेकर आती है जहाँ पर आपको ये बोला जाता है कि आप इनको परचेज कर लीजिए। जरूरी नहीं है आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय की सैलरी तभी हो, आप ओपन मतलब ये इसी बैंक के अंदर भी आप मिल जाएंगे वहाँ पर, तो आपको पर्टिकुलर अमाउंट जमा करानी पड़ती है, आपको एक सर्टिफिकेट मिल जाएगा कि इतने रुपए के बॉन्ड आपके पास में ये थी। इनकी रेट होती है, ये स्टार्टिंग जो लगी हुई थी इनकी रेट है, रेट ऑफ डिविडेंड या इंटरेस्ट की रेट हम मान सकते हैं इसको। अब देखिए तो ये सब के सब तो हमने बता दी कि सब आपके लिए टैक्स फ्री माने जाएंगे। पेशे की प्रॉपर्टी आपको बता दिया, बिजनेस की गुडविल तो हमारे कैपिटल एसेट मानी जाएगी, लेकिन ये कोई वैल्यूएबल नहीं है, नील मानी जाती है हमारे पास में हमेशा ही। अब बात करते हैं हम आगे assets transfer in previous year but taxable amount receiving year. कुछ ऐसे ऐसे टॉपिक्स लेके बताए गए हैं आपको जहां एसेट्स है ना लास्ट ईयर मतलब सॉरी प्रीवियस ईयर के अंदर ट्रांसफर हो जाएगी, लेकिन जिस प्रीवियस ईयर में ट्रांसफर होगी वहां पर तो वो टैक्सेबल नहीं होगी और आगे कभी वो टैक्सेबल मानी जाएगी, ठीक है। अब कैसे कैसे हम बात करते हैं यहाँ पर, क्या क्या चीज़ इसमें शामिल है। इसमें शामिल है आपका डैमेज या डिस्ट्रक्शन हो गया है, नष्ट या क्षतिग्रस्त हो गई है इंश्योरेंस कैपिटल एसेट्स। तो भाई आपकी कोई भी एसेट्स है वो आपकी नष्ट हो गई है, चलो ठीक है भाई नष्ट हो गई आपकी। अब इंश्योरेंस से क्लेम लेने के लिए आपको तीन साल चार साल लगे, तो ऐसा नहीं है कि आपको जो पहले साल आपने क्लेम अमाउंट मांगी थी कि हमें दस लाख रुपये दे दीजिए, हमारे एसेट्स नष्ट हो गई है, आपने केस बनाकर भी दिया और दस लाख आपको टैक्स और देना पड़ेगा, नहीं, वो आपके लिए तब मानी जाएगी जब आपके पास में अमाउंट आपको मिल जाती है। ऐसे ही ये बात की जाती है कंपलसरी एक्विजिशन की बात की जा रही है, जब कैपिटल एसेट्स जब आपके पास लैंड या ज़मीन रखी हुई थी और किसी प्लान के तहत गवर्नमेंट ने या प्राइवेट कंपनी के तहत या रेलवे ने आपको है ना वो ज़मीन आप एक्वायर कर ली है, तो एक्वायर चल रही है तो जो भी है जब आपको वो रेलवे अमाउंट देगा वो उस ईयर में टैक्सेबल होगा। ऐसे ही फिर आपने कोर्ट केस कर दिया उसी पर, तो फिर बाद में कोर्ट के डिसीजन के बाद तीन साल बाद चार साल बाद और आपको अमाउंट मिल रही है, तो फिर वो जब अमाउंट मिलेगी जब डिसीजन हुआ था कोर्ट का उस ईयर में टैक्सेबल होगी। Conversion in capital asset into stock in trade, तो देखिए जैसे जैसे ही आपने कोई कैपिटल एसेट्स थी और वो आपने स्टॉक इन ट्रेड के अंदर बदल दी, एक तरीके से मान लीजिए आपके पास में जैसे आप पहले पास में कहा जैसे आप कपड़ों के व्यापारी हो और आपके पास फर्नीचर भी बहुत सारा बना रखा है आपने, अब आपने क्या करा कि आप कपड़ों के साथ फर्नीचर के व्यापारी और बने जा रहे हो, जो अपना फर्नीचर जो पहले एसेट्स के रूप में था उसे भी अब आप सेल करना चाह रहे हो, निकालना चाह रहे हो, आप उसे स्टॉक इन ट्रेड के अंदर ले आए उसको भी आपको। तो when sale of such stock time, तो पहली बात ये है कि जिस दिन आपने कन्वर्जन किया ना उस दिन आपको बाहर कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा। जैसे मान लीजिए आपने कपड़े के व्यापारी थे, आपने फर्नीचर के व्यापार और करने लगे और फर्नीचर आपका जो रखा हुआ था वो अब आपके एसेट से हटकर वो कायम में बदल लिया, आपने उसे, आपने उसे बदल लिया, से, सेल के लिए ओपन में रख लिया उसे। अब सेल के लिए जो आपने ओपन में रख लिया उसे तो स्टॉक इन ट्रेड तो हो गया, लेकिन उस समय तो आपको कोई प्रॉफिट हुआ ही नहीं। तो जिस दिन वो बिकेगा ना उस दिन हम ये मानेंगे कि आपने कैपिटल एसेट्स को बेचा है, ठीक है ना। भले ही आपने पहले उसे कायम स्टॉक इन ट्रेड में बदल दिया, लेकिन उसे कैपिटल एसेट्स ही माना जाएगा। अब Capital Gain की कितनी अमाउंट मानी जाएगी, fair value value of date of conversion, तो उस दिन के हम फेयर वैल्यू लेंगे, जैसे आप दो साल बाद तीन साल बाद आप बेचा होगा हमें उससे मतलब नहीं है, लेकिन जिस दिन कन्वर्जन किया था तो जिस दिन कन्वर्जन किया था उस दिन के हमने बेचा था ही नहीं, उसे केवल कन्वर्जन किया। जैसे कि आप एग्जाम्पल लीजिए कि आपके पास बहुत पुराना फर्नीचर रखा था और आपने उसे आज कन्वर्जन कर दिया और बिक तीन साल बाद में रहा है, तो तीन साल बाद में उसकी अमाउंट हमें पता नहीं अच्छी मिलेगी ज़्यादा मिलेगी कैसे मिलेगी, लेकिन जिस दिन आपने कन्वर्जन किया था उस दिन हम मार्केट वैल्यू ले लेंगे, उसकी फेयर मार्केट वैल्यू वो ले लेंगे और उसकी जो कॉस्ट है उसे माइनस कर देंगे, वो अमाउंट हमारे पास में टैक्सेबल के रूप में आ जाएगी निकल कर। अब एक बात आगे और बताई गई है कि जब एक वेस्टी और या फिर एच यू एफ इन दो के लिए एप्लीकेबल है ये चीज़, ठीक है, कंपनी अपने के लिए नहीं है कि इंडिविजुअल एच यू एफ। अब अपनी जो लैंड या भूमि है वो या दोनों है, दोनों चीज़ें वो रियल एस्टेट प्रोजेक्ट में दे दी है। रियल एस्टेट प्रोजेक्ट में क्या होता है, जैसे एक कॉलोनी डेवलप हो रही है, एक फ्लैट फ्लैट डेवलप हो रहे हैं, उन्हें रियल एस्टेट प्रोजेक्ट बोलते हैं, जहाँ मतलब रहने की जो सुविधा है वो बनाई जाती है, क्लब बन रहे हैं या कुछ भी बन रहे हैं।
और आपने जो प्रतिफल है, जो कंसिडरेशन है, वो आपको चाहे कुछ अमाउंट कैश मिल जाए, लैंड मिल जाए वापस या बिल्डिंग मिल जाए, कैसे भी वो ले सकते हो आप इसे, ठीक है। तो अब ये कब माना जाएगा? तो ऐसी प्रोजेक्ट, अब इसमें क्या होता है कि आपने क्या करा कि सेल नहीं करी है वहाँ पर, जैसे वो जो भी कंपनी आई है, जैसे कि आप मान के चलिए कि आपके सारा कंपनी थी, जैसे हम सुना भी था तो भाग गई अब तो सारा कंपनी थी, तो सारा कंपनी ने आपने ज़मीन खरीद ली, एक तो वो चीज़ होती है, तब तो आपने सेल करी दी, लेकिन सारा कंपनी की तरफ से ऑफर आया कि हम आपको एक तरह से इस प्रोजेक्ट का पार्टनर बना रहे हैं, हम आपकी ज़मीन ले लेते हैं और आपकी ज़मीन लेते हैं, वो इसको प्रोजेक्ट बनाकर इसे बेचेंगे, तो जितना भी जो भी खर्चा होगा इसके बाद में निकालना जो प्रॉफिट आएगा वो हम आपस में बांट लेंगे, ठीक है। तो आपसे क्या ले ली, ज़मीन ले ली, आपको एक तरह से उसमें उस उस प्रोजेक्ट के लिए आपको बिजनेस पार्टनर बना लिया गया है। तो उस प्रोजेक्ट के लिए बिजनेस पार्टनर बना लिया गया तो आपको प्रॉफिट कब होएगा? जब आपने ज़मीन उसको तब प्रॉफिट नहीं होएगा, जब वो ज़मीन के ऊपर पूरा वो डेवलपमेंट हो जाएगा एरिया, फिर वहाँ पर प्लॉट वगैरह सेल करना स्टार्ट हो जाएंगे, फिर वहाँ जब पैसा मिलेगा तब जाकर हमको हो जाएगा, तब जाकर हमको इनकम स्टार्ट होगी वहाँ पर। अब आपको वापस के रूप में क्या हो सकता है, वापस हो सकता है आपको तुरंत तुरंत पूरे चीज़ सेल हो जाए, आपको पैसा मिल जाए, हो सकता है वापस में कुछ प्लॉट बनकर आपको वहाँ प्लॉट दे दी जाए वापस, ठीक है। तो अब क्या हो गया कि ऐसे जो प्रोजेक्ट है उसका जब कंप्लीट होते होने का जो सर्टिफिकेट मिलता है ना, उस समय आय आपके लिए टैक्सेबल होगी, चाहे भले ही आपको ना पूरा प्रॉफिट चाहे नगद में नहीं मिला हो, लेकिन आपको टैक्स तो देना ही पड़ेगा उस समय, ध्यान रखिए। कैसे, जैसे आपको एग्रीकल्चर लैंड रखी हुई थी, अब आपने दस बीघा एग्रीकल्चर लैंड रखी हुई थी और उसको दे दिया आपने सारा कंपनी को, सारा कंपनी उसको जाकर डेवलपमेंट कर दिया। अब सारा कंपनी क्या करा, दस में से वो रोडें भी निकल गई, वहाँ पर क्लब हाउस भी निकल गई, वो शॉपिंग सेंटर भी निकल गए, और कुछ वहाँ पर सेल हुई नहीं, तो उसने आपको और अपने एरिया मतलब जो भी आपके वैल्यूएबल निकाला, जो भी उनका प्रॉफिट मार्जिन बन रहा था, उस रेशो के हिसाब से आपको वहाँ पर वापस ज़मीन दे दी, वहाँ पर आपको बहुत सारे प्लॉट वगैरह दे दिए। तो अब इस समय आपको पास में एक रुपया भी नकद में नहीं मिला है, लेकिन आपको टैक्स तो चुकाना ही पड़ेगा, ठीक है ना, क्योंकि आपके पास में अवेलेबल चीज़ हो गई है, वो कॉलोनी डेवलप हो चुकी है, अब आप उसे बेचो और प्रॉफिट कमाओ या नहीं कमाओ, उससे मतलब नहीं है। सेल प्राइस क्या लेंगे, सेल प्राइस में वैल्यू ऑफ रजिस्ट्रेशन या मुद्रांक है, स्टाम्प ड्यूटी, स्टाम्प ड्यूटी ज़्यादा वर्ड यूज़ करना है यहाँ पर, स्टाम्प ड्यूटी रजिस्ट्रेशन थोड़ा अलग हो जाएगा वर्ड, स्टाम्प ड्यूटी की हम बात करेंगे। तो भाई क्या होता है कि हमें जब भी हम जब भी कोई प्रॉपर्टी लेते हैं या देते हैं तो हमें वहाँ पर स्टाम्प ड्यूटी चुकानी पड़ती है। तो स्टाम्प ड्यूटी के लिए जो वैल्यू आती है वो, ठीक है, वो स्टाम्प ड्यूटी के लिए वैल्यूएशन क्या आती है वो देखिए, वो समझिए, ये रजिस्ट्रेशन ये अलग होती है। भाई क्या होता है कि गवर्नमेंट के पास में हर एरिया की जो ज़मीन है उसकी पर्टिकुलर कीमत डिसाइड कर रखी है उसने, चाहे वो ग्रामीण एरिया में, चाहे शहर के अंदर हो, चाहे खड्डे के अंदर हो, चाहे कहीं पर भी हो, चाहे वो वहाँ पर खेती होती हो चाहे नहीं होती हो, हर जो ज़मीन है वो राज्य सरकार ने जो स्टेट गवर्नमेंट्स होती है उन्होंने वहाँ पर उसकी प्राइस डिसाइड कर रखी है। उस प्राइस को हम, उस प्राइस को हम के अकॉर्डिंग उसकी एक वैल्यूएशन निकलती है और उसके ऊपर उस वैल्यू के ऊपर ही स्टाम्प ड्यूटी चुकाई जाती है। तो आपको ये बात की जाती है कि जब आप स्टाम्प ड्यूटी चुकाते हो, जैसे कि अभी आप किसी लैंड को ले रहे हो दे रहे हो, तो आपके पास में स्टाम्प ड्यूटी लगी हुई है, जैसे फॉर एग्जांपल रेट लगी है कि स्टाम्प ड्यूटी आपको सिक्स परसेंट देना पड़ेगा, ठीक है। तो सिक्स परसेंट देने के लिए आपको स्टाम्प ड्यूटी सिक्स परसेंट देना पड़ेगा। तो पहले हम स्टाम्प के लिए वैल्यू तो निकालें कि स्टाम्प के लिए उसकी वैल्यूएशन कितनी है। तो एक तो गवर्नमेंट रेट से तो कम तुम्हारी हो ही नहीं सकती, उससे ज़्यादा भी हम बढ़ा सकते हैं, घटा तो हम सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं उसे। तो वो जो वैल्यूएशन आती है ना स्टाम्प के लिए जो वैल्यू पकड़ी है आपने, भले ही आपने जैसे कि स्टाम्प के लिए वैल्यू पकड़ी है आपने, जैसा प्रैक्टिकली जो एग्जांपल हमारे होता है हमारे पास में, क्या होता है कि हमारे पास में हम रजिस्ट्री जो करवाते हैं लैंड या बिल्डिंग की, वो कम अमाउंट पे कराई जाती है नॉर्मली से बहुत सारी बार देखा गया है, ठीक है। और उनकी जो वैल्यूएशन होती है ज़्यादा होती है, ऐसा इसलिए किया जाता है कि ताकि हम स्टाम्प ड्यूटी हमें सिक्स परसेंट ही कम देनी पड़े, ठीक है। तो आपको पहली बात है, स्टाम्प ड्यूटी के लिए जो भी अमाउंट आपने ली है, ठीक है, वो अमाउंट आपकी सेलिंग प्राइस मानी जाएगी, ठीक है। अब स्टाम्प जैसा आपने दस लाख के लिए बेचा आपने उसे प्रैक्टिकली तो उसे, लेकिन आपने स्टाम्प ड्यूटी के रिकॉर्ड के लिए आठ लाख की अमाउंट उसके अंदर शो करी है, तो आठ लाख ही, आठ लाख का सिक्स परसेंट स्टाम्प ड्यूटी देंगे, वो अलग चीज़ है, लेकिन स्टाम्प ड्यूटी के लिए आपने आठ लाख शो किया है तो आठ लाख यहाँ सेलिंग प्राइस मानी जाएगी। अब बात आती है टाइप्स ऑफ कैपिटल एसेट्स। तो कैपिटल एसेट्स देखिए लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म होती है, ठीक है ना। यहाँ पर इनकम टैक्स के पर्पज से, जैसे मूवेबल अमूवेबल ऐसे बहुत सारे कैटेगरी हो जाएंगे, ऐसे नहीं, हम यहाँ पर इनकम टैक्स के पर्पज से बात करेंगे। तो लॉन्ग टर्म, लॉन्ग टर्म जो शॉर्ट टर्म नहीं है, उसकी डेफिनेशन किससे दी है, बड़ी सिंपल सी डेफिनेशन दी कि जो शॉर्ट टर्म नहीं है, मतलब कुल मिलाकर आपको शॉर्ट टर्म की याद करना है, ठीक है। अब जो शॉर्ट टर्म हो गई वो तो यहाँ पर आई जाएगी, और जो यहाँ नहीं आई वो सारी सारी लॉन्ग टर्म हो गई हमारे पास में। अब देखिए पहली बात है कौन कौन सी चीज़ शामिल है, तो देखिए इसमें तो दोनों ही चीज़ शामिल कर ली है, ऐसे तो डेप्रिसिएशन और नॉन डेप्रिसिएशन दोनों ही अपने शॉर्ट इसमें शामिल कर ली गई है। प्राय इसके अंदर जो डेप्रिसिएशन होती है वो तो हमेशा ही, चाहे कितने लंबे टाइम तक जो डेप्रिसिएशन तो होती है वो हमेशा शॉर्ट टर्म के लिए कहलाती है, ठीक है, हमेशा शॉर्ट टर्म कहलाएगी वो आपके लिए। नॉन डिप्रिसिएशन यहाँ पर भी आ जाती है और यहाँ पर भी आ सकती है, दोनों जगह आ सकती है नॉन डिप्रिसिएशन। लेकिन जो डिप्रिशिएबल एसेट्स है वो हमेशा ऑलवेज केवल केवल शॉर्ट टर्म Capital Gain ही देगी आपको, तो शॉर्ट टर्म ही कहलाएगी आपके पास में। अब आपके बाद आती है कि हम कैसे डिसाइड करेंगे कोई चीज़ शॉर्ट टर्म है या लॉन्ग टर्म है। तो उस पर्टिकुलर जो भी आपकी जो एसेट्स है वो यहाँ पर सब में यहाँ लिख दी गई है, सारी एसेट्स यहाँ पर लिख दी गई है। उस एसेट्स के लिए पर्टिकुलर टाइम दिया गया है, यदि उस टाइम तक है तो वो शॉर्ट टर्म है, उस टाइम से ज़्यादा के लिए आपने उसे रख लिया है तो फिर वो लॉन्ग टर्म हो जाएगी। अब ऐसा डिवाइडेशन करना जरूरी भी है, मैं उसे बताऊंगा क्यों। क्या होता है कि यदि आपने कोई शॉर्ट टर्म अवधि के लिए रखा है, शॉर्ट टर्म अवधि के लिए रखा है आपने कोई चीज़ आपके पास में, तो आपको उस पर नॉर्मली जो रेवेन्यू नेचर की जो रेट होती है ना, जो at the rate thirty percent maximum rate होती है, वही रेट से उसके ऊपर टैक्स चुकाना होता है आपको। आपको शॉर्ट टर्म के रखना का मतलब ये है कि आप उसे ना छोटे व्यापार की तरह उसे, मतलब जैसे आप सेल्स कर रहे हो वैसे ही आप उस एसेट्स को पाल रहे हो। जैसे कि आपने क्या करा, फर्नीचर रखा, फिर हर साल आप फर्नीचर निकालते हो बेचते रहते हो, हर साल फर्नीचर लाए बेचते रहते हो, तो आप उसे एक साल भी नहीं रखते फर्नीचर को, जबकि आप कपड़े के व्यापारी हो। तो जैसे आप कपड़े को बेच रहे हो वैसे के वैसे ऐसा माना जा रहा है कि वैसे के वैसे आप फर्नीचर को बेच रहे हो, ठीक है। आपने क्या किया, हर साल आप फर्नीचर आपका नया लेकर आते हो, नया होता है। वैसे आपके पास बिजनेस के अंदर कारें गाड़ियाँ रखी हुई थी, आपको बड़ा शौक है बिजनेस के लिए, आप तो बिजनेस में आप कार वगैरह जो भी है वो हर साल बदलते रहते हो, हर दो दो साल में बदलते रहते हो। इस तरह की आपने एक, एक परंपरा बना रखी है, जबकि आप कपड़े के व्यापारी हो। तो कपड़े तो समझ में आता है कि कपड़े तो आप स्टॉक लेकर आए, रखा फिर सेल कर दी, लेकिन फर्नीचर क्यों आप बार बार बेच रहे हो? तो इस तरह से यदि बार बार आप इस जो कैपिटल एसेट्स है उसको भी आप जल्दी जल्दी आप बेचते रहते हो, तो उसे मान लेंगे कि आप उसके वो भी व्यापारी कर रहे हो और उसे रेवेन्यू नेचर का मानते हैं, उसके ऊपर जो मैक्सिमम रेट है थर्टी परसेंट उससे डेप्रिसिएशन ले लेंगे।
इसके कंपेयर में यदि कोई चीज़ लॉन्ग टर्म के लिए रखी गई है तो लॉन्ग टर्म के, के लिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने विशिष्ट दरें तय करके स्पेसिफाइड रे, रेट है वो तय कर रखी है। तो वहाँ पर जो आपकी जो डेप्रिसिएशन की रेट है वो थोड़ी कम होती है, कहीं ट्वेंटी परसेंट होती है, कहीं टेन परसेंट होती है, अलग अलग रेट्स हो सकती है वहाँ पर। उसके लिए आगे आगे हम डिस्कशन करेंगे। अब देखिए हम बात आती है यहाँ पर कि सबसे जो इंपॉर्टेंट बात है वो हम बात करेंगे कि ये कौन कौन सी चीज़ें हैं जिनको हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं या नहीं करने वाले हैं। तो देखिए थोड़ा सा साइड में ले लेते हैं यहाँ पर। देखिए यदि कोई भी चीज़ जो लिस्टेड है, लिस्टेड कौन कौन से लिस्टेड है आपके शेयर से, यदि लिस्टेड है किसी market, stock market, debenture unit से लिस्टेड, बस केवल वर्ड आ गया लिस्टेड, सूचीबद्ध, हिंदी में वर्ड यूज करेंगे सूचीबद्ध। तो सूचीबद्ध शेयर से, डिबेंचर है, यूनिट्स है, अब कोई सी म्यूचुअल यूनिट से कोई भी यूनिट्स हो, तो उनका होल्डिंग पीरियड यदि ट्वेल्व मंथ तक है, बारह महीने तक आप रखते हो तो शॉर्ट टर्म में बारह महीने से ज़्यादा एक दिन में आपने ज़्यादा रख लिया, बारह महीने और एक दिन भी आपने ज़्यादा रख लिया, ट्वेल्व मंथ से ज़्यादा रख लिया, मतलब वन ईयर से ज़्यादा रख लिया, तो वो मानी जाएगी आपके लिए लॉन्ग टर्म। तो आपके लिए लिस्टेड वगैरह है, इनको आपको कम अवधि के लिए रखना पड़ता है। जैसे यहाँ बारह महीने से ज़्यादा रख लेते हो तो ये लॉन्ग टर्म हो जाती है, और लॉन्ग टर्म होने के बाद में आपके पास में कम रेट से आपको देना पड़ेगा टैक्स, अभी आपको ज़्यादा रेट से टैक्स देना पड़ेगा। तो मतलब लिस्टेड का लिस्टेड होती है वो चीज़ है जो सबसे अच्छी होती है। लिस्टेड का मतलब शेयर होल्डर डिबेंचर यूनिट्स कौन सी जो लिस्टेड मतलब सबसे अच्छी चीज़ है। अब अनलिस्टेड है और अनलिस्टेड में शेयर्स हैं जो इक्विटी और प्रेफरेंस शेयर्स हैं, चाहे इक्विटी हो चाहे प्रेफरेंस शेयर्स है, कोई सब शेयर्स हो आपके पास में, तो उनका होल्डिंग पीरियड फिर चौबीस मंथ रखना पड़ेगा। यदि आप अनलिस्टेड शेयर शेयर्स आपने खरीद रखे हैं तो फिर आपको चौबीस महीने तक आपको संभालने पड़ेंगे। अब आती है नॉन मूवेबल कैपिटल एसेट्स है लैंड एंड बिल्डिंग। जैसे जो मूवेबल एसेट्स होती है तो होती है जैसे फर्नीचर हो गया, हो गया, ये जो इसको आप उठा फटा के इधर से रख सकते हो वो मूवेबल हो गया। नॉन मूवेबल हो गया लैंड एंड बिल्डिंग जो स्थायी रूप से जुड़े हुए हैं, जैसे आपका कोई बगीचा बना हुआ है तो इस तरह से जुड़ गया हो तो बगीचा भी इसी में आ जाएगा आपके पास में, जो कैपिटल एसेट्स है। तो इनका होल्डिंग पीरियड भी आपके लिए चौबीस मंथ ही रखा है, ट्वेंटी फोर मंथ ही रखा गया है। तो अनलिस्टेड शेयर्स हो या नॉन मूवेबल कैपिटल एसेट्स हो लैंड एंड बिल्डिंग, तो उनके लिए भी आपको चौबीस मंथ तो कम से कम रखना ही पड़ेगा। अब इसके बाद में बात आती है कि होल्डिंग पीरियड फिर किन लोगों के लिए छत्तीस मंथ होगा, मतलब थ्री इयर्स जो मैक्सिमम होता है वो किन लोगों के लिए होगा वो देखिए, चाहे लिस्टेड हो या अनलिस्टेड यूनिट हो, लेकिन वो क्या हो, डेप्ट ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड्स हो, ऋण उन्मुख यूनिट्स हो, ऑर्नामेंट्स आभूषण हो, तो इन सब चीज़ों के लिए होल्डिंग पीरियड आपका थर्टी सिक्स मंथ रखा गया है। तो लिस्टेड हो या फिर अनलिस्टेड हो, कौन सी होगी यूनिट्स होगी, यूनिट्स ऑफ डेप्ट्स होगी, यूनिट्स ऑफ डेट्स ओरिएंटेड है, ओरिएंटेड मतलब उन्मुख है, यूनिट्स है म्यूचुअल फंड्स के लिए, तो म्यूचुअल फंड्स के लिए उन्मुख जो यूनिट्स उनकी बात की गई है, और ऑर्नामेंट्स मतलब आभूषण की बात की गई है, तो इनके लिए आपको थर्टी सिक्स मंथ के लिए रखना होगा, तब जाकर आपके लिए ये लॉन्ग टर्म बन, बन पाएगी। ये थर्टी सिक्स से पहले पहले आपने चाहे एक ही दिन में भेज दो तो फिर ये शॉर्ट टर्म कहलाएगी, शॉर्ट टर्म मतलब रेट ज़्यादा देनी पड़ेगी आपको टैक्स की। तो ये चीज़ आज का जो टॉपिक है जितना मेरे को आज की क्लास में लेना था वो आज वहीं कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे समझ में आया होगा।
और भी यदि आपकी कोई क्वेरी हो समझाने में यदि कोई इंप्रूवमेंट चाहिए आपको तो आप मेरे जो यूट्यूब है उसमें आप लिख सकते हो, मैं उनको रीड करता हूँ, आपकी जो प्रॉब्लम्स उन्हें पढ़ रहा हूँ और उनके ऊपर जल्दी मैं अलग अलग टाइप के वीडियो बनाने के लिए तैयार हूँ। उम्मीद करता हूँ शायद एक दो दिन के अंदर में कुछ अच्छे वीडियो और आपके लिए अपलोड कर दूँगा, जिससे कि आपके लिए ईजी गोइंग हो। आज की क्लास के अंदर इतना ही, धन्यवाद।